तय हो गई WPL के Final और Playoff की टीमें और उनके खेलने की तारीख। इन तीन टीमों का रहा Points Table में राज, तो दो का खत्म हुआ काज। जी हां, बात करें WPL के Points Table की तो भैया लीग फेज की समाप्ति हो गया है। Points Table की पूरी की पूरी तस्वीर साफ हो गई है। हमें पहली फाइनलिस्ट टीम मिल चुकी है, वहीं दो ऐसी टीमें भी मिल चुकी हैं जो फाइनल में एक दूसरे के खिलाफ भिड़ती हुई दिखेंगी, और दो ऐसी भी टीमें हैं जिनका काम तमाम हो गया, या आप कह सकते हैं कि WPL 2024 से उनका काम काज खत्म हो चुका है। इन्हीं सब बातों पर WPL Points Table पर, Playoff के शेड्यूल पर, कब कहां किसके बीच भिड़ंत है और फाइनल के शेड्यूल पर भैया हम नजर डालेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर्स से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, हाँ फेसबुक पेज पे वीडियो देख रहे हो तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर भी अवश्य करिएगा। तो ये आपके स्क्रीन पर WPL 2024 के लीग फेज के समाप्ति के बाद Points Table है। यहां पर सभी टीमों ने आठ-आठ मुकाबले खेल लिए हैं और इनका स्थान भी सुनिश्चित हो चुका है। ये तीन टीमें डीसी, MI, RCB ने राज किया WPL 2024 में। वहीं दो टीमें जो रही यूपी और गुजरात, इनकी हालत खस्ती रही। gujaratgiants की बात करें तो भैया इनके लिए मंथन करने वाली बात है, क्योंकि WPL 2023 के संस्करण में भी इनके खिलाड़ियों ने बहुत ही बदतर प्रदर्शन किया था और उससे भी कहीं बदतर प्रदर्शन WPL 2024 में गुजरात की टीम ने किया। मिथाली राज की क्या सोच है वो मिथाली राज जाने, वो कहां से टैलेंट पूल लाना चाहती हैं वो मिथाली राज जाने। हो सकता है कि मिथाली राज को रेलवेज में भारतीय टैलेंट पूल दिख रहा हो, लेकिन भैया उस टैलेंट पूल को WPL के मंच पर अभी प्रदर्शन करने में समय लग रहा है, वक्त लग रहा है, जिस वजह से WPL 2023 में भी बहुत खस्ता प्रदर्शन था, WPL 2024 में भी इनका बहुत ही खस्ता प्रदर्शन था। अब मिथाली राज को अपनी स्ट्रेटजी में बदलाव करना होगा। कुछ ऐसे युवा सितारे या कुछ ऐसे पहले से उदयमान जो खिलाड़ी हैं भारतीय टीम के, जो भारतीय टैलेंट पूल पूल के हैं, वो गुजरात टीम में भरने होंगे। नहीं तो भैया जो हाल 2023 में था, जो हाल 2024 में हुआ, वही हाल गुजरात का 2025 में होगा। वो कोई नहीं बदल सकता, क्योंकि जब तक भारतीय टैलेंट पूल आपके पास नहीं आएगा तब तक आपका सूरत हाल नहीं बदलने वाला है। यहां पर अगर बैटिंग लाइनअप में आप नजर डालो तो गुरु भारतीय टैलेंट पूल के नाम पर नील बटा सन्नाटा है गुजरात टीम। डी हेमलता का पूरे संस्करण में एक मुकाबले में प्रदर्शन आया।
अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सक्सेसफुल है ही नहीं हेमलता। हरलीन देओल को आप लेकर चलते हैं, वो भैया टी ट्वेंटी की क्रिकेटर मानी ही नहीं जाती हैं। वेदा कृष्णमूर्ति को लेते हैं जो टी ट्वेंटी या बात करें अंतर्राष्ट्रीय स्तर से तो वो संन्यास ले चुकी हैं। तो कोई टैलेंट पूल तो लेकर आइए जो जिसके अंदर प्रतिभा हो, जो अकेले दम पर जेमिमा रोड्रिक्स बन सके, जो अकेले दम पर हरमनप्रीत कौर बन सके, जो अकेले दम पर ऋचा घोष बन सके, जो अकेले दम पर भैया बन सके कौन, स्मृति मंधाना। वो काम करना होगा गुजरात को। वहीं बात करें डीसी, एमआई और RCB टीम की, तो बहुत ही प्रभावित किया इन तीनों टीमों ने, खासकर delhicapitals की टीम ने, जो इनकी कप्तान है, ये सबसे खास बात है। जैसे CSK टीम की बात करें मेंस ipl में, उनका जो कप्तान है महेंद्र सिंह धोनी, वो खास बात है। वैसे ही डीसी के पास एक सबसे विश्व स्तरीय कप्तान है, सबसे सफल कप्तान है मेग लैनिंग के रूप में, जो हर बार इनको WPL में सक्सेसफुल बनाएगा, उसमें कोई दो राय नहीं। एमआई और RCB भैया टीम तगड़ी है, अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, प्लेऑफ में एक दो, ये दोनों दोनों आमने सामने होंगे और जबरदस्त लड़ाई होने वाली। अगर हम प्लेऑफ के शेड्यूल पर नजर डालें तो ये आपके स्क्रीन पर आ गया है गुरु। RCB वर्सेस एमआई के बीच फेस ऑफ होने वाला है, एक जबरदस्त मुकाबला, और इस मुकाबले का हर एक cricket प्रशंसकों को काफी बेसब्री से इंतजार रहता है। जैसे विराट वर्सेस रोहित, जैसे विराट वर्सेस धोनी, जैसे रोहित वर्सेस धोनी के मुकाबलों का बेसब्री से सभी cricket प्रशंसकों को ipl के मुकाबलों में इंतजार रहता है, वैसे ही भैया मंधाना वर्सेस कौर के मुकाबले का सभी cricket प्रशंसकों को WPL में इंतजार रहता है। दो मुकाबले हमने WPL के लीग फेज में देखे, तो यहां पर हमें तीसरा मुकाबला मस्ट विन गेम में यह मुकाबला देखने को मिल रहा है, RCB वर्सेस एमआई, मार्च 15 साढ़े सात बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। मुकाबला कहां होने वाला है? अरुण जेटली स्टेडियम न्यू दिल्ली में। बहुत ही जबरदस्त मुकाबला होगा, दोनों ही टीमें धाकड़ टीमें हैं। अगर हम RCB टीम की बात करें तो वहां पर डिवाइन दिखेंगी, पेरी इनफॉर्म बल्लेबाज, इनफॉर्म गेंदबाज दिखेंगी, ऋचा घोष रॉक स्टार दिखेंगी, मंधाना की का हुनर का जज्बा दिखेगा, मेघना एस मेघना भी दिख सकती हैं। तो एस मोलिन्यू और जी जॉर्जिया वेरहम का जो इस संस्करण में उदय हुआ है वो RCB के लिए खास है। वहीं एमआई की बात करें तो वहां पर Shabnim Ismail, Saika Ishaque, Harmanpreet Kaur, Nat Sciver Brunt, Hayley Matthews, Yastika Bhatia का टैलेंट पूल दिखने वाला है, जो कि इस भिड़ंत को काफी दिलचस्प, काफी रोचक और यहां पर खूब सारे दर्शक भी WPL को मिलने वाले हैं। बात करें फाइनल मुकाबले की तो गुरु यहां पर delhicapitals ने अपना स्थान सुनिश्चित कर लिया है। सुनिश्चित क्यों किया है? क्योंकि WPL दो हजार WPL का जो नियमावली है उसके हिसाब से जो भी टीम Points Table में टॉप पर फिनिश करेगी वो डायरेक्ट फाइनल में एंट्री पाएगी, जिस वजह से delhicapitals ने फाइनल में एंट्री पाया है और जो Playoff में विजेता होगा वो delhicapitals से फाइनल में मार्च 17 को 7:30 बजे Indian Standard Time Arun Jaitley Stadium New Delhi में भिड़ेगा, यानी कि 17 मार्च को हमें WPL 2024 का विजेता मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि गुरु आपके हिसाब से WPL 2024 का विजेता कौन होने वाला है। वो दिल्ली होगी, वो हरमनप्रीत कौर की अगुवाई वाली मुंबई इंडियंस होगी, या फिर मंधाना की अगुवाई वाली RCB होगी। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।